नमस्कार दोस्तों। सो फ्रेंड्स, देख सकते हैं लिखा हुआ है national health mission Uttar Pradesh. तो दोस्तों यूपी एनआरएचएम की ये ऑफिशियल वेबसाइट है। आप सभी को बताना चाहता हूँ यूपी एनएचएम या फिर हम लोग कहें उत्तर प्रदेश स्वास्थ्य विभाग में सरकारी भर्ती के लिए विज्ञापन यहाँ पे जारी कर दिया गया। कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर्स की पोस्ट के लिए भर्ती का विज्ञापन यहाँ पे आ चुका है और बिल्कुल आप लोग यहाँ पर रीड कर लें, लिखा है press advertisement for 4000 vacant contractual positions of community health officers CHO under NHM Uttar Pradesh. तो दोस्तों सीएचओ की पोस्ट के लिए ये सरकारी भर्ती का विज्ञापन यहाँ पर आएगा। कुल मिला के जो वैकेंसीज यहाँ पे जो शामिल की गई, आप सभी को बताना चाहता हूँ 4000 पद यहाँ पे शामिल किए गए। और अच्छी बात यह है कि इसमें मेल कैंडिडेट्स भी अप्लाई कर सकते हैं, साथ ही साथ फीमेल कैंडिडेट्स भी आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो महिला और पुरुष दोनों इन वैकेंसीज़ के लिए आप लोग यहाँ पे अप्लाई करें। जो भी कैंडिडेट्स यहाँ पे Bsc Nursing वाले हैं बिल्कुल आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे, या फिर आपके पास पोस्ट बेसिक Bsc Nursing है तो भी बिल्कुल आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। इसके लिए आप सभी को एप्लीकेशन फॉर्म आपको यहाँ पे फिल करना है। पूरी जानकारी इस वीडियो में आप पे कवर करने वाले हैं। अप्लाई किस तरीके से करना है, लास्ट डेट क्या रहेगी, पोस्ट वाइज कितनी क्या वैकेंसी है, कैटेगरी वाइज यहाँ पे कितनी पोस्ट है और सैलरी पैकेज, आपको सारी जानकारी इस वीडियो में मिलने वाली है। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दें, लाइक करें इस वीडियो को, इस मेहनत को लाइक जरूर करें। पहले से चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे स्वास्थ्य विभाग की हर वैकेंसी की जानकारी आगे आपको मिलती रहेगी। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को आप पे क्लिक करें। स्वास्थ्य विभाग की हर वैकेंसी की इन्फॉर्मेशन इसी तरीके से आगे भी पाते रहें। तो बिल्कुल शुरुआत कर देते हैं अपने अपडेट को। और जो सरकारी भर्ती का जो विज्ञापन आपको दिया जा रहा, डायरेक्टली इसको यहाँ पे ओपन कर लेते हैं। तो दोस्तों बिल्कुल आप सभी लोग देख सकते हैं भर्ती विज्ञापन हमने यहाँ पे ओपन कर लिया। State programme management unit NHM Uttar Pradesh द्वारा ये करियर की अपॉर्चुनिटी आप लोगों को दी जा रही। Nursing प्रोफेशनल्स के लिए यह रिक्रूटमेंट यहाँ पर आएगा और पोस्ट का नाम ऑलरेडी मैं आपको यहाँ पे बता चुका हूँ। COMMUNITY HEALTH OFFICER CHO की वैकेंसी यहाँ पे रहेगी। देख सकते हैं 7 जनवरी 2022 को ये जानकारी ऑफिशियली आपको वेबसाइट पे दे दी गई। अब बढ़ जाते जो अगली इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे जो दी जा रही, यहाँ पे साफ साफ दोस्तों देखिए लिखा है कि 4000 कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे ये वैकेंसी यहाँ पे रहेंगी। तो अप्रॉक्सीमेटली यहाँ पे लिखा है लगभग लगभग 4000 पद यहाँ पे शामिल किए गए। ये वैकेंसी यहाँ पे देखिए लिखा है actual number may be vary as per the requirement. तो दोस्तों करीब करीब 4000 पद यहाँ पे रहेंगे, कम भी हो सकते हैं, ज़्यादा भी यहाँ पे रह सकते हैं। और ये वेबसाइट आपको बता दी गई, इस वेबसाइट के माध्यम से आप लोग अप्लाई करने वाले हैं। क्वालिफिकेशन को यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। क्वालिफिकेशन आपके लिए यहाँ पे काफ़ी महत्वपूर्ण है समझना। तो यहाँ पे देखिए लिखा है एसेंशियल क्वालिफिकेशन, तो यहाँ पे लिखते हैं candidates who have successfully completed Bsc Nursing. तो दोस्तों यदि आप लोगों के पास Bsc Nursing है, बिल्कुल आप लोग यहाँ पे अप्लाई करें। Bsc Nursing के साथ आप लोगों को लिखा है integrated curriculum of certificate in community health for nurses. तो आप सभी को यहाँ पे बताना चाहता हूँ, जो भी कैंडिडेट्स यहाँ पे Bsc Nursing है और इसके साथ साथ आप लोगों को सी सी एच एन का सर्टिफिकेट कोर्स आप लोगों को यहाँ पे चाहिए, तो यहाँ पे साफ साफ लिख दिया गया। या फिर दोस्तों अगर आपके पास पोस्ट बेसिक Bsc Nursing है तो भी आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। पोस्ट बेसिक Bsc Nursing वाले कैंडिडेट पे अप्लाई करें। लेकिन दोस्तों इसके साथ भी आप लोगों को इंटीग्रेटेड जो आपका यहाँ पे सर्टिफिकेट कोर्स रहता है, तो ये सर्टिफिकेट कोर्स भी आप लोगों से मांगा गया। तो Bsc Nursing और पोस्ट बेसिक Bsc Nursing वाले और सी सी एच एन का सर्टिफिकेट कोर्स आप लोगों को इसमें यहाँ पे चाहिए है, ये कंपलसरी आपको यहाँ पे बोला गया। और यहाँ पे दोस्तों लिखा है from academic year 2020 and onwards from an Indian Nursing Council या स्टेट Nursing काउंसिल। तो दोस्तों जो भी आप लोगों की क्वालिफिकेशन है 2020 की यहाँ पे रहनी चाहिए और ऑनवर्ड्स यहाँ पे लिखा है तो 2020 यहाँ पे देखिए लागू रहेगा और 2021 का ये क्वालिफिकेशन, ये दोनों जो यहाँ पे बैच हैं यही यहाँ पे इन वैकेंसीज़ के लिए अप्लाई कर पाएंगे। और Bsc Nursing और पोस्ट बेसिक Bsc Nursing CCH का सर्टिफिकेट कोर्स होना आप लोगों का ज़रूरी है। और इसके साथ दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे लिखा है कि उत्तर प्रदेश राज्य का आप लोगों को Nursing काउंसिल में आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन भी आप लोगों से यहाँ पे मांगा जा रहा। और दोस्तों यदि आप लोगों के पास उत्तर प्रदेश राज्य का अभी रजिस्ट्रेशन एप्लीकेबल मीन्स अगर आपके पास रजिस्ट्रेशन अभी आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप लोग रजिस्ट्रेशन की स्लिप भी आप लोग सेल्फ अटेस्ट करके आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो इसी के बारे में यहाँ पे साफ-साफ यहाँ पे लिख भी दिया गया है। Candidates registration certificate is not available, candidates have to annex copy of registration slip duly self attested with one the application form. तो यदि आपके पास यूपी काउंसिल का Nursing काउंसिल का रजिस्ट्रेशन है तो अच्छी बात है, और नहीं है तो आप लोग रजिस्ट्रेशन के स्लिप जो है सेल्फ अटेस्ट करके एप्लीकेशन फॉर्म के साथ आप लोग अपनी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करा सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे देखिए नोट बना के एक इन्फॉर्मेशन आप लोगों को दी जा रही, यहाँ पे लिखा है the candidate shall submit the registration certificate within three months from the date of issuance of appointment letter. तो दोस्तों अपॉइंटमेंट जो लेटर आप लोगों का रिलीज़ किया जाएगा उसके तीन महीनों के पहले पहले आप लोगों को अपना यहाँ पे सर्टिफिकेट आप लोगों को कंपलसरी पेश करना होना आप लोगों को यहाँ पे ज़रूरी बोला गया है। तो तीन महीनों का समय आप लोग को मिलेगा। अपॉइंटमेंट लेटर से तीन महीने पहले के अंदर अंदर आप लोग जो है आप लोग अपना सर्टिफिकेट प्रस्तुत कर देना। और ऐसा यहाँ पे नहीं होता है तो जो है आपका अपॉइंटमेंट यहाँ पे कैंसिल ऑटोमेटिकली कैंसिल यहाँ पे कर दिया जाएगा। तो ये जानकारी आपको यहाँ पे समझ में आ गई होगी।
अब बढ़ जाते हैं एज लिमिट, तो 35 साल उम्र आप लोगों की यहाँ पे रखी गई अनरिजर्व वाले कैंडिडेट्स जो हैं, और बाकी जो यहाँ पे यूपी गवर्नमेंट के जो रिजर्व कैटेगरी कैंडिडेट हैं तो आपको यहाँ पे एज में रिलैक्सेशन दिया जाएगा। और दोस्तों सैलरी पैकेज भी आपको बता दिया गया, सैलरी पैकेज हर बार की तरह वही मिलेगा आपको, जैसे कि आपको जो है सब सेंटर लेवल पे बीस हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ बेसिस पे आपको यहाँ पे सैलरी मिलेगी। इसके साथ साथ पंद्रह हज़ार रुपये का आपको इंसेंटिव कार्ड आधारित प्रोत्साहन राशि भी आप लोगों को मिलेगी। तो अच्छा सैलरी पैकेज है, आप लोग यहाँ पे अप्लाई ज़रूर करें। और इसके लिए बॉन्ड आपको बनना है, श्योरिटी बॉन्ड आप लोग साइन करेंगे 2.50 लाख का नॉन जुडिशियल स्टाम्प पेपर पे सौ रुपये का ये रहेगा। और ये जो आप लोगों का बॉन्ड जो आप लोग यहाँ पे साइन करेंगे, ज्वाइनिंग के समय आप लोगों को ये पेश आपको यहाँ पे करना होगा। अब जो अगली इन्फॉर्मेशन आपको दी जा रही, लिखा है interested candidates are required to visit official website for online registration and submission of application form. तो दोस्तों ये ऑफिशियल वेबसाइट आपको दे दी गई, आप लोग रेगुलरली यहाँ पे इस वेबसाइट को विजिट करते जाएँ, आप लोग इस वेबसाइट को देखते रहें, इन्फॉर्मेशन इसमें चेक करते रहें, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की इन्फॉर्मेशन और एप्लीकेशन फॉर्म को सबमिट करने की सारी जानकारी आपको कुछ समय में आपको प्रोवाइड कराई जाएगी। अब दोस्तों जो सबसे मेन इंपॉर्टेंट बात है कि सिलेक्शन आप लोगों का किस आधार पे होगा, तो सेवेंथ नंबर का जो पॉइंट है लिखा है selection shall be purely based on the merit. तो दोस्तों मेरिट के बेसिस पे आप लोगों का डायरेक्ट यहाँ पे सिलेक्शन है। और इसके बाद यहाँ पे लिखते हैं ascertained by the scores obtained in the aforesaid required essential qualification BSc nursing and post basic BSc nursing theory and practical examination. तो दोस्तों चाहे आपके पास Bsc Nursing की क्वालिफिकेशन हो और चाहे आपके पास पोस्ट बेसिक Bsc Nursing की क्वालिफिकेशन हो, इन्हीं की मार्कशीट्स के आधार पे जो भी अंक आप लोगों ने यहाँ पे प्राप्त किए तो उसी के आधार पे आप लोगों की मेरिट लिस्ट बनेगी। इसके लिए कोई भी अलग से एग्ज़ाम आपका नहीं लिया जाएगा, कोई भी आपकी लिखित परीक्षा नहीं होगी, कोई भी रिटन एग्ज़ाम आपका नहीं है, कोई भी इंटरव्यू आप लोगों का नहीं लिया जाएगा। तो जो भी क्वालिफिकेशन आपके पास अवेलेबल है उसी में से आपके अंक आपके यहाँ पे लिए जाएंगे और उन्हीं अंकों में से आप लोगों की मेरिट लिस्ट बनेगी। तो जिसके अच्छे मार्क्स हैं Bsc Nursing या फिर पोस्ट बेसिक Bsc Nursing में, तो अच्छी बात है, आप लोगों को यहाँ पे अच्छा चांस है, आपको यहाँ पे डायरेक्टली सिलेक्शन मिल जाएगा। तो दोस्तों पूरी जानकारी मैंने यहाँ पे कवर की, उम्मीद करता हूँ अपडेट आप सभी लोगों को यहाँ पे मिल गया होगा। अभी दोस्तों यहाँ पे देखिए शॉर्ट नोटिफिकेशन यहाँ पे जारी किया गया और अभी अप्लाई कब से कब करना है, लास्ट डेट क्या रहेगी, तो ये जानकारी अभी आप लोगों को नहीं दी गई। तो ये ऑफिशियल वेबसाइट आपको दी गई, आपको बोला गया कि समय समय पे आप लोग उसको विजिट करते रहें, जानकारी आप लोग अपने यहाँ पे चेक करते रहें। कुछ ही समय में ऑनलाइन आवेदन करने के लिए आपको लिंक प्रोवाइड करा दी जाएगी, आप लोग आवेदन करना शुरू कर देना और जैसी इन्फॉर्मेशन आएगी हर बार की तरह अपडेट मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा।
तो दोस्तों पूरी इन्फॉर्मेशन मैंने यहाँ पे कवर की। उम्मीद करता हूँ अपडेट आप सभी लोग को यहाँ पे मिल गया होगा। लाइक कर दे इस वीडियो को। सबसे पहले वीडियो को लाइक करें, इस मेहनत को लाइक जरूर करें। पहले से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे स्वास्थ्य विभाग की हर वैकेंसी की जानकारी आपको मिलती रहेगी। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब करें बटन को आप पे क्लिक करें। स्वास्थ्य विभाग की हर वैकेंसी की इन्फॉर्मेशन इसी तरीके से आगे भी पाते रहते। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much.